राष्ट्रीय युवा दिवस के मौके पर राष्ट्रीय युवा संसद का आयोजन किया गया, जिसमें देश के सभी राज्यों से चयनित प्रतिनिधियों को बोलने का मौका दिया गया। छत्तीसगढ़ का प्रतिनिधित्व भिलाई के मेहुल शर्मा ने किया।
भिलाई निवासी 21 साल के युवा मेहुल ने संसद भवन के सेंट्रल हॉल में चार विषयों में से वोकल फॉर लोकल पर केंद्रित होकर अपना वक्तव्य दिया, जिसमें देश के रीति रिवाज, संस्कृति, परिधान, छत्तीसगढ़िया खान पान सहित अन्य मुद्दों पर चार मिनट तक लगातार देश की संस्कृति के स्वदेशी महत्व को समझाते हुए अपना मत रखा। तो वहीं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी इस युवा के कायल हो गए। पीएम मोदी ने बाकायदा छत्तीसगढ़ के मेहुल शर्मा का वीडियो ट्विटर पर शेयर किया है, जो लोकल फॉर वोकल पर काव्य अंदाज में अपना पक्ष रख रहे हैं। पीएम मोदी ने लिखा कि वीडियो में दिखाई दे रहे युवा का नाम मेहुल शर्मा है। वे छत्तीसगढ़ के दुर्ग जिले के भिलाई शहर के रहने वाले हैं। उन्होंने ministry of youth affair and sports की ओर से आयोजित राष्ट्रीय युवा संसद कार्यक्रम में संसद भवन के सेंट्रल हॉल में छत्तीसगढ़ की ओर से अपना पक्ष रखा है। पीएम मोदी ने ट्वीट कर कहा है कि छत्तीसगढ़ के युवा साथी मेहुल शर्मा ने आत्मनिर्भर भारत और वोकल फॉर लोकल की संकल्पना को काव्यात्मक शैली में सामने रखा। ऐसे ऊर्जावान विचार ही न्यू इंडिया के निर्माण को मजबूती देंगे।
मैंने राष्ट्रीय युवा संसद 2021 में भाग लिया था जिसका सिलेक्शन लेवल स्क्रीनिंग राउंड से जिला स्तरीय राज्य स्तरीय और फिर राष्ट्रीय स्तरीय था, जहां मैंने राज्य स्तर में प्रथम स्थान प्राप्त कर और हर राष्ट्र हर राज्य से टॉप जो थ्री थे उन्हें संसद में भाग लेने का मौका मिला, जहां जो प्रथम स्थान प्राप्त किया था उसे फाइनल प्रतियोगिता में आगे जाने का मौका मिला था। और मैंने संसद भवन में वोकल फॉर लोकल विषय पर अपना भाषण रखा और जिसकी सराहना प्रधानमंत्री ने अपने ट्विटर के माध्यम से करी, जहां पे अध्यक्ष, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला उपस्थित थे, शिक्षा मंत्री और खेल एवं युवा मंत्री किरण रिजिजू जी उपस्थित थे, उनके हाथों से मुझे सम्मानित होने का अवसर मिला। साथ ही ये बहुत अच्छी बात है कि देश के प्रधानमंत्री ये कोशिश कर रहे हैं, जो देश के 25 से कम आयु के युवा हैं वो संसद के सेंट्रल हॉल में अपने वक्तव्य को और देश की संबंधित नीतियों पर अपने विचार रखने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये बहुत प्रशंसनीय था हम सब के लिए और शायद ये लाइफ टाइम अचीवमेंट है हम सारे प्रतिभागियों के लिए जिन्होंने संसद भवन में अपना वक्तव्य रखा था।
राष्ट्रीय पटल पर प्रदेश का प्रतिनिधित्व करना इतना भी आसान नहीं था। सबसे पहले स्क्रीनिंग राउंड, जिला स्तरीय, फिर राज्य स्तरीय प्रतियोगिता में प्रथम आने के बाद फाइनल राउंड पर पहुंचे। देश भर से तकरीबन पाँच लाख आवाज़ों को सुना गया और फिर देश के नब्बे श्रेष्ठ वक्ताओं में जगह बनाना भी बहुत बड़ी बात है। ग्रैंड न्यूज़ के लिए भिलाई से कैमरा पर्सन सूरज सिंह के साथ सुनील चौहान की रिपोर्ट।